Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me, do you feel the
hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम डिलीशियस चीज़ पास्ता बनाएँगे। इसके लिए चाहिए हमें एक टमाटर कटा हुआ, एक शिमला मिर्च, थोड़ी लहसुन कटी हुई और एक प्याज कटी हुई। ये देखिए, हमने एक बर्तन में दो गिलास पानी लिया है। इसे पानी उबलने के लिए हम थोड़ा रख देंगे, हाई फ्लेम पे रखेंगे पानी। अब पानी में उबाल आ गया है और हमने एक कटोरी पास्ता लिया है। अब देखिए, हम ये एक कटोरी पास्ता पानी में डाल देंगे उबलने के लिए। देखिए, इस, इसे थोड़ा सा हम चला देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे ताकि पास्ता आपस में चिपके नहीं। ये देखिए, पास्ता आपस में चिपक जाता है बिना ऑयल के। अब हम इसमें थोड़ा नमक ऐड करेंगे ताकि पास्ता जल्दी उबल जाए। ये देखिए, पंद्रह मिनट के लिए हमें ये पास्ता उबालना है। पंद्रह मिनट में हमारा ये पास्ता उबल जाएगा। ये देखिए, हमने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है इसमें। अब पंद्रह मिनट का टाइम है, पंद्रह मिनट में हमारा पास्ता उबल के तैयार हो जाएगा।
Fifteen minutes later.
ये देखिए, हमारा पास्ता उबल गया है। हम इसको एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं। उबल कर तैयार हो गया है हमारा पास्ता। ये देखिए, अच्छे से उबल गया, अच्छे से कट भी रहा है। ये देखिए, अब हम इसको एक छन्नी में छान लेंगे। हमने इसको एक छन्नी में छान लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे ताकि अच्छे से पास्ता खिला खिला हो जाए। ये देखिए, हमने पानी डाल लिया है इसमें। अब हमारा पास्ता थोड़ा खिला खिला हो गया है। अब कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसे थोड़ा सा गर्म करने देंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हम उसे गर्म करेंगे। ये देखिए, हमारा तेल गर्म हो गया है। अब हमने इसमें लहसुन डाल दिया है और हम गैस का फ्लेम धीमा ही रखेंगे। ये देखिए, अब हम इसको थोड़ा भून लेंगे लहसुन को। अब हमारा ये लहसुन भून गया है। अब हम इसमें ये प्याज ऐड करेंगे।
ये देखिए, हमने प्याज ऐड कर लिए हैं इसमें, डाल दी हैं प्याज। अब हम इसको थोड़ा चला लेंगे। अब हम इसको हल्का ही भूनेंगे। इसका कलर पिंक कलर हो जाएगा, तब तक हम इसे, हमें इसे भूनना है। ये देखिए, अब हमारा प्याज और लहसुन भुन चुका है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को हमें इसमें थोड़ा गलाना है। अच्छे से हमें इसको ऐसे चलाना होगा और टमाटर को हमें इसमें इसे गलाना होगा। ये देखिए, अब हम इसमें शिमला मिर्च अभी नहीं डालेंगे क्योंकि शिमला मिर्च जल्दी गल जाती है। हमें शिमला मिर्च को ज़्यादा गलाना नहीं है, थोड़ी देर में हम शिमला मिर्च डालेंगे। अब हमारा टमाटर गल चुके हैं। अब हम इसमें शिमला मिर्च डाल रहे हैं। ये देखिए, शिमला मिर्च हमने डाल दी है। अब हमें इसको अच्छे से चलाना है। ये देखिए, हमारी सब्जियाँ थोड़ी गल चुकी हैं। अब हम फ्लेम थोड़ा मीडियम करेंगे। ये देखिए, इसमें हमें थोड़ा सा नमक डालना है। देखिए, सब्जियाँ हमारी पक चुकी हैं। अब हम इसमें पास्ता ऐड करेंगे। ये देखिए, हमने पास्ता डाल दिया है इसमें। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पास्ता और सब्ज़ी को हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। देखिए, हमारे सब्ज़ी और पास्ता मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें, ये देखिए, मैं इसमें तीन चम्मच पास्ता सॉस डाल रही हूँ। अगर आपके पास पास्ता सॉस नहीं है तो आप टमाटो सॉस भी डाल सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अगर किसी को खट्टा पसंद है तो वो ग्रीन चिली सॉस भी डाल सकता है। मैंने इसमें ग्रीन चिली सॉस नहीं डाली है, केवल मैंने इसमें पास्ता सॉस ही डाला। अब मैं इसमें ये ऑर्गेनो डाल रही हूँ। ये देखिए, मैंने इसमें अब थोड़ा ऑर्गेनो डाला है, थोड़ा ब्लैक पेपर डाला है और थोड़ी डाली है मैंने चिली फ्लेक्स। ये देखिए, मैं अब इसे अच्छे से मिक्स, ये देखिए, अब हम इसमें थोड़ा पानी डाला है। अब हम अच्छे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये पास्ता थोड़ा ग्रेवी वाला बन गया है। अगर किसी को ग्रेवी वाला पास्ता पसंद नहीं है और ड्राई पास्ता पसंद है तो वो पानी स्किप कर दे। ये देखिए, अब हमारा पास्ता बनके तैयार। अब हम इसे दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे।
Two very boring Minutes later.
ये देखिए, अब हम गैस ऑफ़ कर देंगे। अब हमारा पास्ता तैयार है। अब हम इसमें चीज़ ग्रेट करेंगे। ये देखिए, हमने चीज़ ग्रेट कर ली है। ये देखिए, अब हम इसे दो मिनट के लिए गैस बंद करने के बाद ढक के रख देंगे। देखिए, अब हमारा पास्ता तैयार है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, कितना सुंदर पास्ता बनके तैयार हुआ है। ये देखिए, अब हम ये देखिए दोस्तों, हमारा चीज़ पास्ता बनके तैयार हो गया है। देखिए, खा देखने में इतना सुंदर है तो खाने में कितना टेस्टी होगा। ये देखिए, कितना सॉफ्ट है, कितना क्रीमी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
Everything changes.